नन्हे दोस्तों, कैसे हो? आज रविवार और आज हम सोमवार के लिए तैयारी कर रहे हैं ना? तो रात को सोने से पहले या लेटे लेटे ही जो कहानी आज हम जो बेड टाइम स्टोरी सुनने जा रहे हैं, वो कौन सी है? उस कहानी का नाम, चलो उसको बताने से पहले हम बोलते हैं कहाँ से ये कहानी आज हम ले रहे हैं। इंग्लैंडेर रूपकथा इस किताब से, यानी कि इंग्लैंड की रूपकथाएँ। इस किताब से हम ले रहे हैं। ये जो किताब है, इस किताब को अनुवाद और संपादना किए हैं अमीरुल इस्लाम और ये जो किताब है ये प्रकाशित हुई है विश्व साहित्य केंद्र ढाका से। और आज हम इंग्लैंड की कौन सी fairytale सुनने जा रहे हैं? तो बच्चों, आज तक तो हम तीन कहानियाँ पढ़ चुके हैं। तो आज हम चौथा जो कहानी है, माछेर मुखे आंगटी, ये वाला कहानी, ये वाली कहानी हम पढ़ने जाएँगे। तो चलो चलते हैं वहाँ पर। तो आज की कहानी है माछेर मुखे आंगटी। मतलब क्या है? अच्छा बच्चों, माछ मतलब मछली और मुंह मुखे और आंगटी बोले तो अंगूठी। तो आज की कहानी क्या है? Machli ke Muh me Anguthi। तो चलो शुरू करते हैं। वैसे ये जो तस्वीर है बच्चों, ये उल्टा जैसा लग रहा है ना, और कुछ एक नदी है, लेकिन उल्टा ही सही, लेकिन लग रहा है नदी और उसमें एक बच्ची है, इतना तो हमें समझ में आ रहा है। तो चलो बच्चों, हम शुरू करते हैं आज की कहानी Machli ke Muh me Anguthi। England के उत्तर में यॉर्कशायर नाम की एक जगह थी, जगह है अभी भी। तो वहाँ पर रहते थे एक ज़मींदार। उनकी जो प्रशा, उनकी जो महल थी ना, राजप्रसाद, प्रासाद जिसको कहते हैं महल, वो इतना अच्छा और इतना सुंदर था कि कोई भी देखे, जो भी रास्ते से आते जाते देखते, वही कहते अरे कितनी सुंदर है रे। तो ज़मींदार के पास तो बहुत रुपए पैसा था और उनके बहुत सारे अच्छे अच्छे दोस्त भी थे। ज़मींदार पूरे दिन ज़मींदारी के अपने जो काम होते थे वो सारे घूम फिर के करते थे और अपने जो प्रजा हैं उनके घर घर जाके जो भी काम करना था वो सारे करते थे। पूरे दिन भर रुपए पैसे के हिसाब लगाते थे और ऐसे उनके दिन तो बीत जाते थे, दिन बीत जाता था। आ, लेकिन हर रात को वो जाग जाग के किताबें पढ़ते थे और विभिन्न प्रकार के विचित्र विचित्र सारे किताबें पढ़ते थे। ऐसे ही पढ़ते पढ़ते वो खूब सारे जादू भी सीख लिए और सीखे थे कि कैसे भविष्य जान सकते हैं, मतलब कैसे भविष्य गणना गणना कर सकते हैं। तो वो घंटों मोमबत्ती के रोशनी में किताबें पढ़ता रहता था और उनके पास जो किताबें थे ना, वो सारे चमड़े से बंधा मतलब चमड़े से बना हुआ उनका आउटर कवर होता था। समझ पा रहे हो कैसा वाला था? और वो मोटे मोटे सारे किताबें होते थे और उसमें कितने सारे प्रकार के मैथ्स, सारे कितने सारे प्रकार के कैलकुलेशंस होते थे। और वो ये सारे हिसाब लगाते लगाते सिर्फ जानने की कोशिश करते थे कि पृथ्वी के कहाँ पर क्या क्या घटित हो रहा है। लेकिन उस ज़मींदार के सिर्फ एक एक ही लड़का था और जिसका उम्र था पाँच साल। ज़मींदार तो ज़मींदार के लड़के का उम्र तो पाँच साल है और ज़मींदार अपने लड़के को बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे कि और ज़मींदार की इच्छा थी, इच्छा था कि वो वो उसके लिए सारे उस उन, उसका जो खुद का संपत्ति है वो रख के जाएँगे और रखे जाएँगे ताकि भविष्य में कभी भी कैसे भी उसके बेटे को कोई परेशानी ना हो पाए। और इतना प्यार, इतना ज़्यादा दुलार करने की और एक वजह ये वजह ये भी था कि वो लड़का मातृहारा था, मतलब उन, उसकी माँ गुज़र गई थी। तो और वो ये जो हमारे ज़मींदार है ना, वो मन ही मन ये सपना देखता था कि उसके लड़के एक दिन बहुत बड़ा होगा और बहुत ही सुंदर एक एक अमीर घर के लड़की के साथ उसकी शादी करवाएँगे। और जैसे मान लो वो तो ये भी सपना देखते थे कि उसकी जो बहू होगी, मतलब उसके बेटे बेटे के जो पत्नी होगी, बेटे की जो पत्नी होंगी वो कोई एक राजकुमारी होगी, विशाल विशाल वो महल होंगे उसके पास, वहाँ पर ही उसके बेटे रहेगा और वहाँ से ही अपना राज्य को शासन, मतलब अब बेटी के साथ मतलब बहू के राज्य उसका राज्य हो जाएगा, तो ऐसे ही वो तब राज्य को शासन करेगा। ये सपना वो ज़मींदार देखता था। तो इसीलिए एक दिन ज़मींदार ने क्या किया, वो अपने बेटे का भविष्य गणना करने बैठ गया और गणना करके देखने लग गया कि कैसे लड़की के साथ उसकी शादी होने वाली है। तो एक दिन बहुत गहरी रात हो चुकी थी और बहुत सारे हिसाब लगाने के बाद ज़मींदार को एक बहुत ही दुखदायक जवाब मिला। वो गणना करके ये देखा देखा कि उसके लड़के के भाग्य में उस मतलब उसके भाग्य में एक गरीब, एक बहुत ही गरीब इंसान की बेटी ही लिखा हुआ है। शहर के जो सबसे से जो क्या बोलूँ, सबसे जो दरिद्र, सबसे जो गरीब जो इंसान है, जो एक एकदम पत्ते से पत्तों के घोंसला मतलब इतना ही बुरा हालत है, ऐसा वाला, ऐसे वाले घर में रहने वाला, शहर के एकदम लास्ट में रहने वाला एक जो व्यक्ति है, उसके ही लड़की के साथ मतलब उसके ही लड़की के साथ उसके बेटे का शादी होने वाला है। यही उन्होंने गणना करके निकाला। तो वो उसको तो बहुत दुख हुआ, क्यों भाई? क्योंकि वो तो सपने हाँक रहा था राजकुमारी का, ठीक है? तो वो नए नए ये सोचे कि मतलब तभी तभी तो ये जवाब मिला था तो उसको लगा कि यार शायद मैं कोई कहीं पर गलत, गलती कर दिया तो वो उसने फिर से रीचेक किया, है ना? तो फिर से वो उसने एक बार रीचेक किया। अब सोचा कि अगर कुछ गलती हो गया होगा तो ठीक है भाई फिर से, लेकिन जितनी बार भी उसने रीचेक किया उसको सिर्फ एक ही जवाब मिला, एक ही जवाब मिला। और ये सोचने के बाद, मतलब ये जानने के बाद उसको तो रात को नींद ही नहीं आए, उसके तो दिल ही टूट गया जैसे। सुबह सुबह वो नाश्ता भी नहीं की, फिर बहुत बहुत जल्दी जल्दी घर अपने मकान से मतलब राज अपने महल से निकल पड़ा। और तब तो बाहर बहुत तेज़ हवा भी चल रहा चल रहा था और लेकिन फिर भी किसी भी तरफ ज़मींदार का कुछ भी नज़र नहीं पड़ा, कुछ भी महसूस नहीं हो पाया। वो तो अपने महल से आँगन को पार करके अपने घो, एक घोड़ा लेके वो तो एकदम शहर के आखिरी छोर छोर के लिए रवाना हो गया। और जहाँ पर वो पत्थर से बना हुआ घोंसला है ना, जो कुटिया कुटिया है, जहाँ पर वो मतलब उसकी गणना के हिसाब से वो जो सबसे से गरीब जो इंसान रहता है वो कुटी वो कुटीर मतलब वो कुटिया उन्होंने ढूंढ लिया। और ढूँढने के बाद उसके दरवाजे के सामने वो देखा कि एक दुखी इंसान, एक दुखी और बुज़ुर्ग इंसान चुपचाप वहाँ पर खड़ा हुआ है। ज़मींदार को देखते ही वो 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 बुज़ुर्ग इंसान थर थर कांपने लगा और सोचा, यार कोई गलती हो गया क्या हमसे? तो जहाँ तक कोई गलती हो गया क्या ये सोचा तो ज़मींदार तो उसको देख के घोड़े से उतर उतरे और फिर बोले, अच्छा तुम तो बहुत ही दरिद्र हो, मतलब गरीब हो, तो इसीलिए मैं तुम्हारा हाल चाल पूछने के लिए आ गया। तो दोनों हाथ जोड़ के तब वो बुज़ुर्ग बोले, हुजूर क्या और बोलूं, बहुत ही कष्ट में मेरा जीवन व्यतीत हो रहा है। मेरे पास तो पहले से ही सात बच्चे थे, अब कुछ दिन पहले मेरी और एक बेटी पैदा हुई है। मुझे नहीं पता चल रहा है कि मैं कैसे उन लोगों को खिलाऊं पिलाऊं, कहाँ से उन लोगों के लिए पोशाक का इंतज़ाम करूँ, कैसे उन लोगों को बड़ा करूँ। मैं बहुत ही गरीब इंसान हूँ और इस उम्र में कौन सा काम भी मैं करूँ।
ज़मींदार तब मन ही मन सोचने लगा कि उनकी गणना तो निर्भुल है और जिस लड़की के साथ उनके बेटे की शादी होने की वो गणना किए थे तो वो तो यही है तब, और ये वो कभी मान नहीं सकते हैं। जो दुख और कष्ट के मत कष्ट को सर पे लेकर ये गरीब घर की ये बेटी बड़ी होगी, वैसे वाले किसी के साथ तो तो अपने बेटे को क्यों, क्या बोले, अपने बेटे की शादी करवाना वो कतई ज़मींदार के लिए मान्य नहीं था। तो तब वो एक कुटबुद्धि निकाले, मतलब वो एक बहुत ही मतलब एक दुष्ट बुद्धि बोलो, एक दुष्ट योजना बनाए। हाँ, ये सही होगा। ज़मींदार तब एक बहुत ही दुष्ट योजना बनाए और वो अचानक से बहुत ही दयालु और बहुत ही उपकारी ही बनकर बहुत ही सुंदर से एक सुंदर सा मीठे से हँसी हंसकर उस बुज़ुर्ग इंसान को बोले, तुम्हारे कष्ट के लिए मैं बहुत ही दुखी हूँ। मैं वैसे तुम्हारा थोड़ा बहुत उपकार कर ही सकता हूँ। तुम अपना वो छोटी सी बच्ची मुझे दे दो, मेरे पास ही ये लड़की बड़ी हो बड़ी होगी। तो बुज़ुर्ग और उसकी पत्नी दोनों ही उस छोटी सी बच्ची को देने से पहले तो राज़ी नहीं हो पाए, इनकार कर दिए। लेकिन फिर थोड़ी देर वो लोग सोचे और ये सोचे कि इतने कष्ट के अंदर इस छोटी सी नन्ही सी जान को रखने से तो बेहतर है कि वो सुख शांति से रहे, और वो भी कम कहाँ है, और ये जो एक मौका आया है इसको छोड़ना कोई आ, कोई सही बात नहीं है। लेकिन फिर भी माँ की मन तो माँ की ही मन होती है। माँ तो रोने लग गई। अब वो अपनी छोटी सी गुड़िया को ज़मींदार को दे दी। ज़मींदार तो जहाँ तक उस बच्ची को पाया वो तो तुरंत घोड़े पे चढ़कर जल्दी जल्दी अपना घोड़ा दोहरा दौड़ा दिया। और और माँ जो है वो तभी भी रोने लगा, रो रो रोती रही। और जो बुज़ुर्ग इंसान है वो असहाय होकर सिर्फ रास्ते को ताकता रहा। अब हमारे जो ज़मींदार जी हैं वो तो बच्ची को लेके तुरंत घोड़े तो दौड़वा दिए, लेकिन फिर क्या हुआ, वो घोड़े पे सवार होके एक उपत्यका पार करके, एक वैली एक वैली पार करके एक बहुत ही पतली सी एक नदी के सामने आकर रुक गए। तब और वो वो तेज़ हवा नहीं चल रहा था, तब बहुत ही धीरे गति से पवन बह रहा था। और पेड़ के पत्ते सुंदर सा शब्द कर रहे थे, झिरझिर झिरझिर ऐसे आवाज़ें कर रहे थे। तो लेकिन हमारे ज़मींदार के दिल में तो खूब सारा चिंता है, खूब सारा जलन है। वो ये सोचने लगा कि अगर वो ऐसे गणना करके ये आश्चर्य सत्य अगर नहीं जान पाते तो भाई कैसे होता। अब वो तो बहुत ही विचलित हो गए ये सब सोच के। उसके तो मन अच्छा नहीं था, मन दुखी था। तो वो घोड़े से नीचे उतर के उस नदी के पानी में उस छोटी सी बच्ची को फेंक दिए और ये सोचने लगे कि मेरे एकमात्र लड़के का भाग्य ये लड़की और खा नहीं पाएगी, और ऐसे ही मैंने कर दिया। फिर अब वो सोचने लगा कि मैं तो अब अपने लड़के के लिए अच्छे घर की एक लड़की बहू के रूप में मैं तो चुनूँगा और उससे ही शादी करवाऊँगा। अब उसको बहुत खुश लग रहा, वो खुश हो रहा था क्योंकि वो उसने तो बच्ची को नदी में फेंक दिया। उसके हिसाब से उसके सर से बहुत बड़ा बोझ एक हल्का हो गया, उतर गया। फिर वो एक गहरा, गहरी सांस लेकर फिर से घोड़े के ऊपर चढ़कर एक टक से अपने महल की तरफ रवाना हो गया। लेकिन उस छोटी सी बच्ची का क्या हुआ बच्चों? उस छोटी सी बच्ची बच्ची की भाग्य देवी उसके ऊपर बहुत ही प्रसन्न थी। पता है, जब उसको वो ज़मींदार फेंक रहा, फेंक रहे थे तो तब उसके कपड़े ऐसे हवा में फूल के फूल गए कि जैसे पैराशूट होता है ना, ठीक वैसे ही वो कपड़े पैराशूट की तरह काम किए और नदी के पानी में वो बच्ची धीरे से उसमें क्या बोलूं, उसके ऊपर गिरा। गिरा बोलने से भी थोड़ा ज़्यादा फोर्स बोलना होगा, लेकिन हम कहेंगे कि वो धीरे से उसके ऊपर रह, रह गया, मतलब जैसे लगेगा कि कोई उसको ऊपर बहुत ही धीरे से रख दिया उस बच्ची को। और फिर उसको ठंडा बोलो या भीग भीगा हुआ बोलो, उस बच्ची को तो कोई बोध था नहीं, बोध नहीं थी, लेकिन वो तो आराम से सोने लग गई और वो ना डूब के धीरे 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 ऐसे ही नदी के स्रोतों में वो तैरते हुए, मतलब तैर तो नहीं रहा था, हाँ तैर मतलब स्रोत उसको बहाते हुए आगे की तरफ लेते हुए चला गया। अब हुआ क्या है इसके बाद, उसी नदी में थोड़ी दूर में एक गरीब मछुआरा मछली पकड़ने के लिए अपना छीप मतलब आ, जो क्या बोलो फिशिंग व्हील होता है उसको डाला हुआ था। लेकिन भाई कोई मछली आ नहीं रही थी उसके हुक पे। लेकिन थोड़ी देर में वो क्या देख रहा है कि एक सफ़ेद जैसा कोई चीज़ तैरते हुए जा रहा है है ना? चले जा रहा है नदी में। तो वो उस फिशिंग हुक के हुक से उसको अपने तरफ़ जहाँ तक खींचा तो उसको क्या दिख, दिखाई पड़ रहा था? अरे बाबा ये तो एक छोटी सी बच्ची है और पूरे सारे कपड़े भीग गए हैं। तो मछुआरा सोचा अरे कितनी देर से ये नदी में शायद तैर रहा होगा कितने देर से जा रहा है है ना? तो इसको ठंड भी लग गया होगा। तो वो जल्दी जल्दी से उसको कपड़े में लपेट के अपने घर लेके गए और कुछ ही दिन में उसकी और उसके मतलब हमारे जो मछुआरा है और उसकी जो पत्नी है, उन दोनों के लाड प्यार से हमारी ये छोटी सी नन्ही सी बच्ची स्वस्थ होके उठी। मतलब वैसे उसको कोई नुकसान नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी बहुत ही वो सबल और स्वस्थ स्वस्थ हो गई, है ना? सही हो गई। अब क्या हुआ कि धीरे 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 उनकी ही बेटी, वो तो अब देखो वो बच्ची है, वो उनको ही अपने माँ बाबा बोल के जानती है और वो उनका भी ये जो मछुआरा और उनकी पत्नी जो है, उनका भी और कोई बच्ची नहीं थी, कोई संतान नहीं था। तो इसीलिए उनके लिए भी वो उनकी संतान जैसा नहीं, संतान बन के ही वो भी पलती बड़ी हो गई, काम सीखती रही और वो बच्ची बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर, हंसमुख और एकदम जैसे होता है ना, एकदम स्वस्थ पौधे जैसे, एकदम सशक्त पौधा जैसा बढ़, फल फूल के बढ़ने लग गई। और उनकी जो माँ बाबा मतलब वो मछुआरा और उनकी पत्नी दोनों मिलके उस बच्ची का नाम क्या दिया पता है? दोनों मिलके बच्ची का नाम रखा मार्गरेट। अच्छा बच्चों, आज बैकग्राउंड में खूब सारे बच्चों की आवाज़ सुनाई पड़ रहा है ना? देखो, इसका मतलब वो लोग भी सुनने को आ गए हैं। <laughs> तो तुम लोग भी सुन रहे हो ना? लेकिन मैं ये कहूँगी कि बिस्तर पे लेटे हुए आँख बंद करके सुनो, ठीक है? तो अब आते हैं हमारी कहानी का दूसरा पर्व। क्या हुआ? देखते ही देखते सोलह साल बीत गया। हम्म जमींदार के लड़के क्या जो जमींदार के लड़के भी भाई सोलह साल बड़ा हो गया, अब तब तो उसका पाँच साल उम्र था। तो इस, इसका मतलब अब उस बच्चे का, अब तो वो बच्चा नहीं रहा है, अब तो वो युवक बन गया है और उसका उम्र हो गया इक्कीस साल। वो तो एकदम जवान लड़का है इधर उधर उसको घूमना बहुत पसंद था। पिताजी के साथ महल में हमेशा तो भाई कोई रह नहीं सकता है, इसीलिए कभी कभी वो निकल पड़ता देश भ्रमण में।
और वो तो बहुत ही ज़िंदा दिल इंसान था। मतलब ज़िंदा दिल एक युवा था। समुंदर के आ, समुंदर के किनारे आ, उसकी एक चा उसका एक चाचा जी थे ठीक है? और उनके पास उसको घूमने जाना बहुत ही पसंद था। और समुंदर और चारों तरफ़ का जो पहाड़ है कितना सुंदर वहाँ का वो वो प्राकृतिक दृश्य है। तो उसको वो बहुत पसंद था। अब ज़मींदार का तो डर हमेशा लगा रहता था कि अगर लड़का अगर कोई गलत लड़की को प्यार कर बैठा तो। तो ज़मींदार तो अपने लड़के के साथ कोई एक बड़ा ज़मींदार एटलीस्ट किसी एक बड़े ज़मींदार की बेटी के साथ ही सिर्फ़ शादी करवाएगी सॉरी शादी करवाएँगे। तो ज़मींदार इसीलिए बहुत ही चिंतित रहता था और इस बीच में वो और भी बहुत सारे अद्भुत अद्भुत और आश्चर्यजनक सारे किताबें पढ़ चुके थे और भाग्य गणना के और भी अच्छा वाला पद्धति वो आविष्कार कर लिए थे। और और पहले से भी ज़्यादा बहुत सारे इंफॉर्मेशन तथ्य उनके पास जादू के विषय में और वो आ गया, आ गए थे और वो भी बहुत अच्छे वाले और बहुत ही अजीबोगरीब जादू या जादू विद्या भी सीख लिए थे। लेकिन इतना कुछ जानने के बाद, इतना कुछ होने के बाद भी भाई देखो अब लड़के, लड़का कहाँ जा रहा है, कैसे क्या कर रहा है, थोड़ी ना उसको वो टकटकी लगा के हर मिनट का खबर रहता है ना। तो इसीलिए ज़मींदार के मन से डर भी नहीं जाता था। एक दिन ज़मींदार उस, वो अपने कुछ संगी को लेकर कोई काम से जा रहे थे और वो जो जिस नदी में उस बच्ची को बहा दिया था उसी नदी के किनारे वो आए और कुछ एक होकर वो लोग रास्ता भटक गए थोड़ी देर में। और उस दिन बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ी थी तो वो लोग पैसा प्यासा हो गए और उनको भूख भी लग गई थी। तो ऐसे ही थोड़ी देर तक इधर उधर घूमते हुए वो लोग आए तो आए, कहाँ आए? वही जो मछुआरा था ना, उसके घर पे वो, घर के सामने मतलब उस कुटी कुटिया के सामने वो लोग आ गए। वो लोग देखे कि एक बहुत ही सुंदर सी बच्ची साग सब्ज़ी मतलब जो है वो सारे काट पीट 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 के घर का ही काम कर रही थी मतलब वो सब तैयार कर रही थी। तो यही वो लड़की है मतलब बोले तो मार्गरेट है। अब वो अपने पिताजी के लिए खाना बनाने की सारी तैयारी कर रही थी। तो ज़मींदार और उनके साथी थी क्या किए, घोड़े से उतर के उतर के आ गए और फिर मार्गरेट को नहीं, वो लोग तो उसका नाम नहीं जानते थे तो हम यहाँ पर बोलेंगे कि ज़मींदार उस लड़की को मतलब मार्गारेट को देख के बोले आ, हम लोग बहुत ही थक गए हैं, प्यास लगा है और हाँ तुम क्या मुझे, हम लोगों को थोड़ा सा पानी पिला सकते हो क्या? मार्गारेट तब बड़ी हो गई है ना, वो भी सोलह सोलह साल की ही होगी। तो और बहुत ही सुंदर लड़की थी, उसके आँखें समुंदर के नील पानी की तरह और उतना ही गहरा था, सर पे सुनहरे बाल और वो बहुत ही विनम्र लड़की थी। तो वो धीरे धीरे अपने कुटी से, कुटिया से बाहर निकल के आए और फिर वो ज़मींदार को बैठने दी। अच्छा, इसी बीच में उसके माँ बाप भी आ गए बाहर। फिर ये लोग तो पानी पिए, ज़मींदार और उनके साथी लोग थोड़ी देर विश्राम कर, करने के लिए बैठ गए और फिर वो आपस में बातें करने लगे। वो लोग क्या बोलने लगे पता है? अरे देखो कितनी सुंदर बच्ची है। तो ज़मींदार की एक दोस्त बोले, अरे कौन से ऐसे लड़का होगा जिसका इतना अच्छा भाग्य होगा कि इतनी सुंदर लड़की उसकी बीवी बनेगी। तो मार्गारेट की तरफ़ देख के ज़मींदार के वो वो जो दोस्त हैं वो पूछे, तुम क्या किसी के के बाग दत्ता हो क्या? मतलब किसी के साथ तुम्हारी एंगेजमेंट हो गई है क्या? तुम या तुम्हारा, तुम्हारी क्या शादी हो गई? तो मार्गारेट को तो बहुत शर्म आई, वो शर्म के मारे लाल होके सर झुका के खड़ी रही और फिर धीरे से बोली, नहीं, हम लोग बहुत ही गरीब इंसान हैं, बाबा और माँ को काम काज में मैं सहायता करती हूँ, अब शादी के लिए तो <laughs> अभी कोई सोचने का भी कोई फुर्सत नहीं है, और हमारे तरह एक गरीब घर की, मेरी तरह एक गरीब घर की बेटी को कौन शादी करेगा। तो ये बात सुनकर वो दोस्त कहने लगे, अरे मेरा अगर कोई लड़का होता तो मैं ही तुम्हें अपना बहू बना लेता। तो और एक बोले, अरे तुमसे अच्छा और और सुंदर और और तो मतलब बीवी कोई ढूंढ, बीवी तो ढूँढने से भी नहीं मिलेगा, समझे बच्ची। तो ज़मींदार की एक और एक जो दोस्त है वो वो ज़मींदार की तरफ़ देख के कहने लगा, अच्छा तुम तो बहुत ज्ञानी हो, बहुत सारे रहस्य और अलौकिक जादू विद्या पढ़ पढ़ के तुम तो भाग्य गणना भी करना सीख गए हो, तो बोल सकते हो ये जो प्यारी सी बच्ची इसके भाग्य कैसा, इसके भाग्य में कैसी पति लिखी हुई है, कैसी पति लिखा हुआ है। तो अचानक से ज़मींदार कैसे जानी वो डर गया और वो अचानक से गुस्सा होके बोले, अरे मैं क्या रास्ते में बैठने वाला, चौल में बैठने वाला ज्योतिष हूँ क्या कि सबका हाथ देखते फिरूँ, हैं? भाग्य गणना मैं नहीं करता, समझे? तो भाई सारे लोग अब उसके ऊपर प्रेशर डालने लगे। तो सबके सामने इतना ज़्यादा बोले वो लोग इतना ज़्यादा बोलने लगे तो ज़मींदार और कुछ नहीं कर पाए। दो दो चार इधर उधर के बात करके उसको टालने की तो कोशिश की, लेकिन आखिरकार उसको मानना ही पड़ा। और फिर ज़मींदार मार्गरेट के हाथ को अपने पास खींच के लेके अब देखना है भाई, अगर गणना करना ही तो देखना है। तो फिर वो मछुआरे की जो बीवी हैं, उनको बुलाकर वो पूछने लगा, पूछने लगे कि अच्छा तुम्हारी बच्ची कब पैदा हुई है? तो गणना कर, करने के लिए पहले ही मुझे वो जानना जानना ज़रूरी है। तो मछुआरा वो मछुआरा मछुआरा का जो बीवी है, मछुआरे की जो बीवी है वो बहुत ही शर्मा के कहने लगी कि मैं सच सच बोलूँ क्या? तो वो बोले, ज़मींदार बोले हाँ बोलो सच। तो मार्गरेट की माँ कहने लगी, मार्गरेट को मैं अपने कोख से जन्म नहीं दी। सोलह साल पहले इसी दिन हम लोग इसको मतलब हम लोग इस नदी से उसको मतलब हम लोग क्या बोले, हम लोगों को ये मिला है। मछुआरा कहने लगा कि हाँ मैं ही उसको आ, हाँ मैं ही उसको लेके आया था, मुझे ही वो मिली थी। मैं तो मछली पकड़ने गई गया था नदी के पास, नदी में, तो मार्गरेट तब वहाँ से ही मतलब क्या बोलूँ, उसमें ही बह के जा रही थी। तो कैसे कैसे मैं उसको पकड़ के यहाँ पर अपने घर पे लेके आई और फिर तब से वो हमारी बेटी है। तो ज़मींदार भाई पूछने लग गया, मतलब सोचो अब ज़मींदार को तो लग ही रहा होगा भाई ये कौन सा है भाई, तो <laughs> तो वो पूछ ही लिया। लेकिन तब तक तो उसके मन में जो चलना था वो तो चलना शुरू हो गया, जो सोच तो इसलिए उसके आवाज़ लड़खड़ा गए, पता है। और वो उसके दिमाग में दुश्चिंता फिर से उमड़ के आ गया भाई। तो फिर उस वो धीरे से पूछा उस नदी का नाम, उस नदी की नाम क्या है? तो जहाँ पर तुम्हें वो मिली, तो और तब उसकी उम्र कितनी थी? तो ज़मींदार बहुत ही व्याकुल होके तो पूछ तो ली, दो एक दिन से ज़्यादा नहीं होगी, जब वो दो दो एक दिन से ज़्यादा उम्र नहीं होगी उस बच्ची की, मार्गरेट की, जब वो मुझे हम लोगों को मिली थी। और ज़मींदार की मतलब हाँ ये बात ज़मींदार की पत्नी बोली। तो भाई ये सारे चीज़ सुनने के बाद ज़मींदार तो चुप रह गया, क्योंकि उसे तो समझ में आ गया ये वही लड़की है जिसको उन्होंने सोलह साल पहले एक बार नदी में फेंक चुके थे, ताकि उसके साथ उसकी बेटे उसके बेटे की शादी ना हो पाए। लेकिन आश्चर्य की बात है, वो लड़की आज भी ज़िंदा है और एकदम स्वस्थ और सबल होके वो बड़ी हुई है। तो जेले मतलब जेले बोले तो मछुआरा मछुआर, मछुआरे की पत्नी जो है वो तो अंदर, कमरे के अंदर चली गई, कुटिया के अंदर चली गई और सा और जाके ही, जाते, जाने के तुरंत बाद वो वापस भी आ गई और साथ में लेके आए एक चद्दर जो बहुत ही कीमती थी और वो दिखा के कहने लगी, इसी चद्दर में मार्गरेट लपेटे हुई थी और वो कहाँ से आई है? बोलकर थोड़ा सा रुक के मछुआरे की पत्नी बोलने लगी, इस चद्दर को देख के मुझे लगा है कि मार्गरेट मार्गरेट की घर यॉर्कशायर में है, क्योंकि ये जो चादर है, ये जो चद्दर है, ये यॉर्कशायर में ही सिर्फ मिलता है। शायद वहाँ पर ही मार्गरेट की श, आ, क्या बोलूँ, जन्म हुई थी, शायद जन्म हुई थी। तो ये चद्दर देखते ही ज़मींदार तो पहचान लिए, भाई ये चद्दर ही वो इस्तेमाल किए थे, इसमें ही लपेट के उन्होंने उसको फेंका था। तो <laughs> ये सब देख के ज़मींदार के तो डर के मारे हाथ पैर एकदम सुन पड़ गया और वो अपने साथ आने वाले एक साथ में जो सारे दोस्त लोग थे, जो संगी साथी थे, उनमें से किसी एक को बोले, एक कागज़ और कलम लेके आ जाओ तो। तो थोड़े दूर जाकर, थोड़े दूर में ज़मींदार तब उस कागज़ और कलम कलम लेकर उस कलम से एक कागज़ में एक चिट्ठी लिख दी और अच्छे से उसको गोंद से चिपका के वो चिट्ठी मार्गरेट के हाथ में थमा दिए और बोले, ये लो, ये तुम्हारा भाग्य है लड़की, मैं तुम्हें बहुत पसंद कर रहा हूँ। अब तुम इस चिट्ठी लेके तुम मेरे भाई के पास जो समुंदर के किनारे रहते हैं उनके पास जाओगे और वो तुम्हारा देखभाल करेंगे। और ये लो ये रुपए पैसा जो तुम्हारे राह खर्चा है, मतलब चलते हुए जितना रास्ते में जितना तुम्हारा खर्चा होगा उसके लिए मैं ये दे रहा हूँ और आशीर्वाद कर, करता हूँ तुम्हें कि तुम्हारा यात्रा पथ सुंदर हो, सुगम हो और तुम अपने माँ बाबा के पास स्वस्थ रूप से वापस आ पाओ। लेकिन इतना जान लेना कि तुम्हारा भाग्य तुमको ही बनाना है।
मार्गरेट और उसके माँ बाबा बहुत ही अवाक होकर ज़मींदार के ये सब कर्म का कर्म कांड देख रहे थे। अब उन लोगों को तो कुछ समझ में ही नहीं आया। तो ज़मींदार क्या समझाना चाहा और क्यों उनके बेटी को अपने भाई के पास वो भेजना चाह रहा है, कुछ भी नहीं समझे। लेकिन फिर भी धन्यवाद दी, भाई कोई कुछ दे रहा है तो उसका शुक्रिया तो अदा अदा करना चाहिए। तो ज़मींदार और फिर इसके बाद ज़मींदार और उसके जो दोस्त लोग हैं वो लोग घोड़े पे चढ़ के फिर वापस चले गए अपने अपने घर घर की तरफ निकल लिए भाई। दूसरे दिन मार्गरेट अब ज़मींदार कह के गया है, चिट्ठी दे के गया है, तो वो दूसरे दिन प्रस्तुति कर ली भाई जानने के लिए। फिर वो चिट्ठी को बहुत अच्छे से अपने स्कर्ट के अंदर रखे, फिर वो चलना शुरू की ज़मींदार के भाई के घर के तरफ। तो भाई रास्ता तो ख़त्म होने की नाम ही नहीं नहीं ले, ले रही थी। ऐसे ही चलते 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 शाम शाम हो गया भाई। अब शाम के रात, थोड़ी देर में रात हो जाएगी। तो मार्गरेट सोची कि भाई कोई एक होटल में जाके रात को बिता लेते हैं, फिर सुबह फिर से हम चलना शुरू कर देंगे। तो कोई एक गांव के बगल में, मतलब गांव के सामने एक अच्छा वाला होटल उसको मिल गया। तो जहाँ पर कम पैसे में अच्छा मतलब खान पान भी मिल रहा था, तो वो अच्छे से पेट पेट पूजा कर ली और रात को वहीं पर वो ठहर भी गई। लेकिन उसी होटल में उस रात को दो डाकू भी रह रहे थे। उन लोगों की जो आ, क्या बोले, वो लोग कैसे सोच रहे, सोचते थे, मतलब वो लोग वहाँ पर जो आते थे ना, वहाँ उस होटल के जो भी यात्री लोग जो भी वहाँ पर रुकते थे, उन लोगों को ये लोग लूट कितने थे, लूटते थे। तो लेकिन उस दिन रात को मार्गरेट तो सो गया, सो गई, उसको तो कुछ पता ही नहीं चला। लेकिन ये दो डाकू पहले मार्गरेट के कमरे के अंदर घुसे और फिर कुछ चोरी कर सकता है, कर, चोरी किया जा सकता है या नहीं, वो वो देखने लगे। अब थोड़ी देर बाद उनको पता चला इसके पास तो कुछ भी नहीं है, लेकिन वो चिट्ठी उन लोगों को मिला और क्यूरियोसिटी के तहत वो लोग उस चिट्ठी को फाड़ के देखने लगे कि क्या लिखा हुआ है। और वो लोग क्या पढ़े पता है? लिखा हुआ है, प्रिय भाई, पत्रवाहक से इस चिट्ठी को मिलने के बाद ही तुरंत पत्रवाहक को बंदी करके मार डालना, नहीं तो ये जो लड़की है हमारे परिवार के लिए अपूर्णीय क्षति की कारण हो हो उठेगी। तुम्हारा बड़ा भाई जॉन। तो ये चिट्ठी तो उसने डाल दी।
और जो ये दोनों डाकू पढ़ लिए भाई, है ना? लेकिन हमारी मार्गरेट को तो नहीं पता था, नहीं पता थी कि भाई क्या लिखा हुआ है उस चिट्ठी में। अब इन डाकुओं को बहुत मतलब क्या बोलूँ, तरस आ गया मार्गरेट को देखकर। और वो लोग सोचे, इतनी सुंदर इतनी मासूम सी एक बच्ची के ऊपर कोई इतना निर्दयता कैसे कर सकते हैं? तो वो लोग क्या किए पता है? बहुत मस्ती वाली बात ये है कि वो लोग और एक चिट्ठी लिखकर इस चिट्ठी के जगह पर रख दिए, ठीक है? अब सुबह होते ही मार्गरेट नींद से उठी, उसको तो इतने सारे रामायण की कुछ अता पता थी नहीं। वो तो तुरंत फिर से अपना रवाना हो गई भाई, अपना चिट्ठी लेके वो चलना शुरू कर दी। और फिर समुंदर के किनारे जमींदार की भाई की जो महल है वो उसको दिख गई और वो उसको वो दिखी और वो वहाँ पर चली गई और जाकर वो चिट्ठी को हैंड ओवर करने के लिए सोची। तो इतने में वो जब अंदर आ रहा, आ रही थी तो तब ज़मींदार का जो लड़का है वो वहाँ पर बैठा हुआ था। अब वो जहाँ से सोचा कि देखो, वो मार्गरेट को आते हुए देखी, आते हुए देखा और वो सोचने लगा, अरे देखो कितना सुंदर एक लड़की आ रही है। तो वो तुरंत उठ के उसके सामने पहुँच गया और जाके पूछने लगा, कौन है वो? क्या चाहिए आपको? तो वो जो लड़की है उसको अगर लेके जाना है उसके चाचा जी के पास तो वही लेके जाएगा, तो इसलिए वही पहले पूछताछ की। तो लड़की ने क्या किया, मार मतलब हमारी मार्गरेट ने क्या किया, उस लड़के के हाथ में वो चिट्ठी पकड़ा दी। अब वो लड़का चिट्ठी को फाड़ कर, मतलब चिट्ठी का जो एनवेलप है उसको फाड़ कर चिट्ठी पढ़ने लग गया। चिट्ठी में लिखा हुआ था, प्रिय भाई, पत्रवाहक इस लड़की को मेरे लड़के के साथ शादी करवा शादी करवाने की व्यवस्था कर देना। ये बहुत ही प्यारी बच्ची है और इसकी सुरक्षा की ज़िम्मेदारी तुमको लेना है, ठीक है? तुम्हारा प्रिय भाई जॉन। अब चिट्ठी देखते ही ज़मींदार की भाई को बहुत ही अजीब लगा। फिर उसको लगा हाँ भाई उसके बड़े भैया तो ऐसे ही हैं, बहुत सारे उसको जादू विद्या बहुत सारे कुछ पता है और वो ऐसे कुछ ना कुछ तो करते रहते हैं। तो तो अब <laughs> वो ये सोच के सोचे कि ठीक है भाई चलो शादी की इंतज़ाम करना शुरू करते हैं। अब ज़मींदार की जो लड़के के साथ मार्गरेट का तो बहुत ही दोस्ती हो गई, पहले दिन से ही हो गई, बहुत अच्छा वाला दोस्ती। अब शादी की तारीख भी ठीक हो गई, पहले तो नहीं हुई थी लेकिन शादी की तारीख भी ठीक हो गई। अब करना तो पड़ेगा ना, हो गई हम बोल रहे हैं लेकिन करना तो पड़ेगा। तो आ, कुछ दिन बाद ज़मींदार के पास एक चिट्ठी पहुँची जो वो छोटा भाई लिखा लिख के भेजा था कि उसमें वो लिख के भेजा कि तुम जैसे बोले थे कि वैसे ही हम शादी की आयोजन मतलब व्यवस्था करना शुरू कर दिए हैं। तुम्हारे लड़के के साथ वो पत्रवाहक जो सुंदरी जो लड़की है उसकी शादी होगी। सारे आयोजन तो संपन्न हो गए मतलब तारीख भी फिक्स हो चुकी है। अब तुम्हारा आशीर्वाद मैं कामना करता हूँ मतलब अब वो अपने बड़े भैया को बुला रहा है। अब वो चिट्ठी पढ़ते ही ज़मींदार के सर पे तो आकाश टूट पड़ा। वो सोचने लगा रे इतना बड़ा भूल कहाँ से हो गया रे? क्या और कैसे हो गया? ज़मींदार तो तुरंत घोड़े पे सवार होकर वहाँ पर चलने के लिए रवाना हो गया। और दौड़ते दौड़ते जब वहाँ पर आके पहुँचे तो देखा कि शादी का तो बहुत बड़ा आयोजन हो चुका है, सारे खान पान भी प्रस्तुत हो चुका है, बहुत बड़ा हॉल रूम जहाँ पर गाना बजाना चल रहा है और बहुत सारे माननीय अतिथि लोग भी आ चुके हैं उस शादी के अनुष्ठान में। अब ज़मींदार घोड़े से उतरते ही चीखते हुए घर के अंदर मतलब महल के अंदर घुस गए और फिर बोलने लगे, कहाँ है वो लड़की जिसके साथ मेरे लड़के का शादी होने जा रहा है? तो मार्गरेट तो तब शादी के जो क्रिश्चियन लोगों का नॉर्मली जो होता है, सफ़ेद वाला गाउन पहन के सुंदर से परी जैसे वो मतलब क्या बोले? सुंदर से वो तैयार होके थी। अब ज़मींदार के सामने वो आके खड़ी हुई। अब ज़मींदार भी उत्तेजित हो हो उठा और लेकिन अब भाई उतने सारे लोगों के सामने थोड़ा ना वो चीख सकता है। तो मनी मन वो अपने आप को बहुत कोशिश करके शांत कर ली और बहुत कष्ट से वो अपने छोटे भाई को बोला, इस शादी के अनुष्ठान शुरू होने से पहले मुझे ना मार्गरेट के साथ कुछ बात ही करनी है, बातें करना है। बोलकर वो मार्गरेट को अपने साथ लेके चले गए। ये ज़मींदार की और एक ज़मींदार का और एक बार भाग्य के साथ लड़ाई करने की कोशिश थी। तो कोशिश था तो वही ठीक है, वो उसको लेकर एक सुनसान पहाड़, पहाड़ी इलाका में लेके चले गए और एकदम टॉप में लेके चले गए। और उस पहाड़ के एकदम नीचे ना समुंदर थे, एकदम नील गहरा समुंदर की पानी दिखाई पड़ रहा था। अब लड़की मतलब हमारे जो मार्गरेट है उसको अचानक से लगा ये नॉर्मल वाले किसी काम के लिए इन्होंने मुझे लेके यहाँ पर नहीं आए हैं। मुझे तो लग रहा है कि ये मुझे धक्का मारकर उस पीक से, माउंटेन पीक से समुंदर में ये मुझे फेंकने के लिए आए हैं। तो जहाँ तक उसको समझ में आ गया और जहाँ तक उसने देखा, वो मार्गरेट देखी कि ज़मींदार के दोनों आँखें एकदम लाल लाल हो गए हैं, जैसे लग रहा है कि वो आग की तरह धधक रहा है धधक रहे हैं। तो वो तो मतलब जो वो सोच रही थी, अब तो उसको कंफर्म हो गया कि भाई वो जो सोच रही थी वो सही है। तो फिर अचानक से वो सुनी कि ज़मींदार पूछ रहा है, तेरे साथ मेरे लड़के का शादी क्यों होगा? क्या है तुझ में? मार्गरेट को तो कुछ समझ में ना आया। वो सोच रहे भाई क्यों हो गया, कैसे हो गया? तो वो घुटने के बल बैठकर ज़मींदार के पैर के सामने बैठकर कहने लगा, लगी, मुझे मत मारना, मुझे मत मारना। वो अपने जीवन का भिक्षा मांगने लग गई और कहने लगी, सिर्फ मुझे जाने दीजिए, मेरे साथ आपकी मुलाकात और फिर आपका क्यों, आपके बेटे का भी मुलाकात फिर कभी नहीं होगा, कभी नहीं होगी। और मैं तो कभी भी आ, किसी की भी कभी नुकसान नहीं पहुंचाई है, मैं आप लोगों की भी कोई नुकसान नहीं करना चाहती हूँ, कर की भी नहीं हूँ, तो मुझे जाने दीजिए, मैं चली जाऊँगी। आपके इस देश में मैं कभी भी वापस नहीं आऊँगी, मुझे छोड़ दीजिए कृपा करके। अब मार्गरेट के इतने सारे अनुनय विनय देखकर इसको भी, मतलब हमारे ज़मींदार को भी थोड़ा लगा कि हाँ, अगर ये चली जाती है मेरे लड़के के जीवन से, अगर चली जाती है तो बस मुझे और क्या है, मुझे मैं मारूँ क्यों। तो उसने, उन्होंने क्या किया, जो एंगेजमेंट रिंग थी ना मार्गरेट के उंगली में, वो उन्होंने ले ली और लेकर समुंदर के नील पानी में वो फेंक दी। और फेंक देने के बाद उन्होंने बोला कि तुम यहाँ से चले जाओ, ठीक है, और जहाँ तक ये अंगूठी मैंने फेंक दी, फेंक दिया, उसके साथ ही तुम्हारे और मेरे लड़के के बीच में जो भी रिश्ता था वो पूरा का पूरा ख़त्म हो चुका है, ठीक, तुम अभी मुक्त हो। और फिर वो कहने लगे, फिर अगर तुम मेरे सामने आए तो तुम निश्चित रहो कि मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, लेकिन लेकिन अगर तुम मेरे सामने कभी इस अंगूठी के साथ फिर वापस आ सकते हो, आओ, फिर से वापस आओ तो मैं तुम्हारे साथ अपने बेटे का शादी, अपने बेटे की शादी खुशी खुशी करवा दूंगा और तब तुम मुझसे भी आशीर्वाद पा सकोगी। तो यह बोलकर ज़मींदार तो हो हो करके हंसने लग गया और कहने लगे कि लड़की, जीवन में अपना पथ खुद को ही देखना पड़ता है, अच्छे रहो, अच्छे से रहो। ज़मींदार अकेले अकेले वापस आ गए अपने छोटे भाई के महल में, आकर बोले ये शादी रुक गई है, ये तो बंद हो गई, मतलब रुक गई नहीं, बोलो कि ये बंद ही हो गई पूरा परमानेंटली, और ये शादी फिर कभी नहीं होगी।
जो दुल्हन है वो अपने माँ बाबा के घर पे वापस चली गई है, वो और कभी भी लौट के नहीं वापस आएगी। अब इसकी छोटे भाई और लड़का तो उन दोनों को समझ में आ गया कि इसके पिता, इनके पिताजी या बड़े भाई क्या कहना चाह रहे हैं। और वो लोग बहुत अच्छे से ही जानते हैं कि ज़मींदार को अब अगर कोई प्रश्न पूछा गया तो कुछ भी जवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि ज़मींदार हैं ही बहुत ज़िद्दी, गुस्सैल, एकदम नकचिड़े और निष्ठुर प्रकृति के इंसान। इसी और वो एक बार जो सोच लिए वो उसके बाद तो और कुछ करेंगे ही नहीं। तो यहाँ होता है हमारे कहानी की दूसरा पर्व ख़त्म। अब आते हैं तीसरे पर्व, मतलब तीसरा अध्याय। अब मार्गरेट, हमारे ज़मींदार क्या सोचे कि मार्गरेट अपने माँ बाबा के पास पहुँच जाएगी, हाँ है ना, लेकिन मार्गरेट अपने माँ बाबा बोले तो वो मछुआरा और मछुआरे की बीवी के पास वो वापस नहीं गई। वो अकेले अकेले चलने लगी चलने लगी और उसके तो मन दुखी हो गई थी, है ना। उसको लगा कि पूरा आसमान उसके ऊपर टूट पड़ी है, सब कुछ ही अर्थहीन उसे लगने लगा, लगने लगी। और फिर वो चलते चलते एक प्रासाद मतलब एक महल के सामने आके पहुँची। वहाँ पर ना क्या बोलें, एक बहुत ही बड़ा सा बगीचा बगीचा भी था उस महल के सामने। मार्गरेट उस ज़मींदार के घर मतलब उस महल में काम ले लिया। वो वो भी एक ज़मींदार की महल थी। तो वहाँ पर वो रसोई चूल्हा चौका करती रहती थी। वहाँ पर तो कामों की अभाव नहीं थी, मतलब बहुत सारा काम होता था। तो उस आ, उस महल में कुछ दिन छोड़ छोड़ के ही कोई ना कोई अच्छा वाला दावत होता ही रहता था और वहाँ पर बहुत सारे फेमस लोग हमेशा आते जाते रहते थे। तो मार्गरेट कुछ दिनों के अंदर ही सारे काम सीख ली, रसोई करना भी वह और भी अच्छे से सीख ली और उसके कामों से सारे लोग बहुत संतुष्ट हो गए। और थोड़े दिन में ही क्या रसोई में कौन सा मेनू बनेगा, कौन सा खाना खाने में अच्छा है, कैसे बनाना है, वो सारे हमारे मार्गरेट के ऊपर ही आने लग गए, क्योंकि वो ज़िम्मेदारी ले सकती थी और अच्छे से निभा सकती थी। तो वो वो ही हर जगह, मतलब उसकी ही डिमांड हो गई हर जगह पे, हर कोई काम पे, काम में। तो धीरे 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 हमारी मार्गरेट इतनी व्यस्त, इतनी बिजी हो गई कि मतलब उसको सांस लेना या छोड़ने का भी शायद टाइम नहीं मिलता था। तो भाई उसके साथ जो हो चुका है, जो दुख की घटनाएँ घट चुकी है, उसको भी सोचने के लिए हमारी मार्ग हमारे मार्गरेट के पास कोई समय नहीं बचा, है ना। तो ऐसे ही कुछ महीने बीत गए और फिर एक दिन रसोई घर में एक बहुत ही बड़ा सा मछली आ गए भाई। क्यों? क्योंकि उस दिन एक बहुत बड़ा दावत था, है ना, तो उसके लिए उसको प्रिपेयर करना था। और इतने में अब सोचो हमारी जो मार्गरेट है वो तो उस मछली को प्रिपेयर करने के लिए लगी ही थी कि तभी वो क्या देख रही है कि उस महल के जो गेट है उससे अंदर आ रही हैं, आ रहे हैं वो ही ज़मींदार और ज़मींदार की, ज़मींदार पुत्र, ज़मींदार और ज़मींदार की पुत्र। और ये देखने के बाद ही मार्गरेट का दिल थोड़ा सा अचानक से थोड़ा तेज़ धड़कने लग गया और वो सोची कि शायद आज ये जो मछली है उनके लिए ही बनाना है। तो वो बहुत प्यार से वो मछली सारे, सिर्फ मछली क्यों, बहुत सारे तरीके का खान पान पकवान वो बनाई और फिर वो बहुत प्यार से वो मछली बनाने की कोशिश की। अब मछली बनाने के लिए पहले मछली को काटना पड़ता है, वो जहाँ तक काटी उसको थोड़ा एक सख्त सा कुछ एक मिला मछली के पेट से, तो उसे लगा थोड़ा येलो येलो मतलब पीला पीला दिखने में। जब वो धुला धोया उसको अच्छे से तो वो चौंक गई, अरे ये तो वही अंगूठी है जो उसके एंगेजमेंट में वो ज़मींदार पुत्र उसको दिए थे। तो वो क्या की, धीरे से उसको क्या किया कि वो मतलब याद या हमें याद रखना है कि यही वो अंगूठी है जो ज़मींदार ने समुंदर में फेंक दिया था। और इसका मतलब कोई एक मछली उसी समुंदर में जब मतलब उस अंगूठी को खाना सोच के खा लिया भाई। तो इसके बाद क्या हुआ, वो अंगूठी मिलते ही हमारी हमारी जो मार्गरेट है, मार्गरेट ने उसको उंगली में पहन ली। फिर अब तब तक तो भाई फिर अच्छे से वो मछली का जो भी डिश है वो प्रिपेयर की। फिर जब खाने का समय आया, मतलब दावत की समय समय आ गई, तो वो सारे खा वो सारे पकवान वो लोग परोसना शुरू किए। अब तो भाई उस मतलब जहाँ पर वो दावत चल रही थी वहाँ पर तो सारे लोग बहुत ही तारीफ़ कर रहे थे। और अब मतलब वो लोग देखने चाहिए भाई कि कौन इतने अच्छे से पकाया है, और सबसे अच्छा तो उनको वो मछली का ही जो प्रिपरेशंस थे वो अच्छे लगे थे। तो अब एक बात यहाँ पर ज़रूर हम मेंशन करेंगे यहाँ पर कि ज़मींदार पुत्र इतने खुशी के माहौल में रहते हुए भी वो खुश नहीं था। वो यही सोचा जा रहा, सोचे जा रहा था कि उसके पिताजी तो कोई एक बड़ी घर की लड़की को लाके पकड़ा के उसके साथ शादी करवा देंगे, लेकिन उस लड़की की, उस लड़की का क्या जिसको वो अपना दिल दे चुका है। तो भाई ठीक है, वो तो अपने मतलब जिस जिस वो प्यार कर, करने लग गया था उसको तो वो पूरे ज़िंदगी भर के लिए खो दिया है, वो यही सोच रहा था। तो भाई अब इतने में हुआ क्या कि ये लोग बोले कि हम लोग देखना चाहते हैं। मतलब सारे लोग बोले कि भाई हम लोग देखना चाहते हैं कि कौन इतना अच्छा खाना पकाए हैं। तो मार्गरेट को लेके मार्गरेट आए, आई। अब मार्गरेट को देखते ही पहले तो ज़मींदार को समझ में नहीं आया था, थोड़ी देर में मार्गरेट को वो पहचान लिए, थोड़ी देर में मार्गरेट को वो पहचान लिए और पहचानने के बाद ही वो तो पहले बहुत ही गुस्से में आ गए। पहले तो ताज्जुब हो गया, फिर गुस्से में आ गए हैं। लेकिन फिर धीरे धीरे वो शांत होकर कहने लगे, तुम्हारा तो तुम जो पकवान बनाए हो वो असाधारण है। तुम्हारे रसोई में, तुम्हारे हाथ में जादू है। मैं ये हमारे जो मार्गरेट है, तब सर झुकाकर खड़ी रही। फिर ज़मींदार उसके हाथ में कुछ पैसा देने के लिए मतलब बख्शीश देने के लिए उसके हाथ को खींच के उसमें देने गए। तो तभी वो उसके हाथ में वही हीरे की जो अंगूठी है, जो एंगेजमेंट रिंग है, वो देख पाए। वो एकदम, वो जो अंगूठी है ना, वो चमक रही थी। तो वो आ, ये जहाँ तक ज़मींदार देखी देख लिए, फिर फिर हमारी जो मार्गरेट है वो कहने लगी, आपकी प्रशंसा प्रशंसा मेरे पूरे ज़िंदगी के लिए एक पूंजी बन के रह जाएगी। आपकी एक चीज़ मेरे पास है, मैं वो आपको वापस देना चाहती हूँ। ये मेरे पास वापस तो आई है कैसे ना कैसे, लेकिन अब मैं उसको आपको वापस देना चाहती हूँ। तो बोलकर मार्गरेट उसके हाथ से वो अंगूठी मतलब उंगली से वो अंगूठी खोलकर ज़मींदार को वापस दे दी। ज़मींदार तो जानते ही थे ये कौन सी वाली अंगूठी है। तो फिर ज़मींदार सोचने लगे, सच में भाग्य क्या है? जो घटना है वो तो घट के रहेगा, घटित होके ही रहेगा। मनुष्य कैसे इस भाग्य को नियंत्रण कर सकता है? फिर यही सोच सोच के फिर अचानक से उनको याद आया कि उन्होंने क्या प्रतिज्ञा की थी, किए थे इस लड़की के सामने कि अगर वो इस हीरे की अंगूठी के साथ उसके सामने कभी आ पाए तो वो खुशी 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 अपने लड़के के साथ इस लड़की की शादी करवा देंगे और उस शादी में इनकी पूर्णतः समर्थन भी रहेगा, है ना? तो ज़मींदार बोले, ये मेरा, ये तो मेरा नहीं है, तुम मुझे क्यों वापस दे रहे हो? तो अब जिनके घर पे ये दावत हो रहा था तो मन वो जो ज़मींदार है वो कहने लगे, तुम क्या मेरे कुक को, मेरे रसोईया को भगाने की मतलब मुझसे छीनने की कोशिश कर रहे हो क्या? तो तब हमारे जो ज़मींदार हैं वो कहने लगे कि नहीं, ये मेरी घर की बहू है, मैं इसको अपने मतलब बहू बोलना सही नहीं होगा यहाँ पर कह, कह, कहना चाहिए कि ये मेरी आ, ये मेरे आ, लड़के की बागदत्ता बोले तो फियंसे हैं फियंसी है और बहुत और भाग्य इस इन दोनों को एक ही धागे से बाँध दिए हैं वो एक दूसरे एक दूसरे के लिए ही बने हैं। अब ज़मींदार ये बोल के ही अपने लड़के को सामने बुलाए और लड़के के हाथ में मार्गरेट के हाथ थमा दिए। बहुत दिनों बाद मार्गरेट और वो लड़का दोनों दोनों को देखे और दोनों ही महसूस कर पाए कि कितने दिनों से वो एक दूसरे को चाह रहे थे। अब ये दृश्य देखते ही पूरा जो अतिथि मतलब जो सारे मेहमान आए थे, वो सारे बहुत खुश हो उठे और वो लोग पूरा जो घटना घटित हुआ है ज़मींदार के मुँह से पूरा सुन पूरा जब वो लोग सुन, सुने तो वो लोग तो पूरा मतलब क्या बोलूँ, इतना कुछ करने के बाद एक जोड़ा फिर से मिलित हुई है एक दूसरे के साथ ये सोच के ही वो लोग खुशी के मारे नाचते रहे, गाते रहे। और फिर ज़मींदार अपने महल में दोनों की शादी की बंदोबस्त कर, करना शुरू कर दिए। फिर ऐसा ऐसा एक उत्सव वो अपने बेटे की शादी के लिए रखे कि वहाँ पर इससे पहले इतना बढ़िया कोई शादी वाला उत्सव को, उत्सव कोई देखा ही नहीं था। और हमारे जो ज़मींदार है वो एक सुंदर और इतनी ही बुद्धिमान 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 नहीं, बुद्धिमती बुद्धिमती बहू बोले तो मार्गरेट को पाकर वो भी, ज़मींदार भी बहुत खुश हो गए। क्योंकि पृथ्वी में उनको ढूँढने से भी इतना सुंदर और इतनी गुणी लड़की कभी कहीं नहीं मिलती। तो मार्गरेट के जीवन में इतने सारे आफता विपता के बाद अचानक से खूब सारा सुख और शांति आ गई है ना, अचानक से ही आ गई। तो फिर मार्गरेट और उसके पति बहुत अच्छे से सुख शांति से वो लोग रहने लगे। तो बच्चों, आज की स्टोरी तो यहाँ पर ही ख़त्म होती है, लेकिन आज की स्टोरी से हमें क्या सीख मिली? भाग्य हमें जो भी दे, हमारे पास जितना काम है हम सिर्फ उतना ही कर सकते हैं और करते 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 हम आगे बढ़ ही जाएँगे। भाग्य ने हमारे लिए जो स्थिर करके रखे हैं वो चाहे अच्छा हो या बुरा हो। सोचो अगर अच्छा है और हम अगर क्या है ना जान के अगर काम नहीं करेंगे तो हमें वो चीज़ मिलने में देर हो जाएगी। और अगर कोई बुरा कुछ लिखा हुआ है और अगर हम अपना काम ना करके वो बुरा होगा ये सोच के, या बुरा है हमें नहीं पता फिर भी हम काम नहीं किए, तो पहले तो बात ये है कि काम नहीं हुआ वो नुकसान, ऊपर से नुकसान तो लिखा हुआ ही है। तो इसीलिए जो भी है हमारे हाथ में जो है हम लोग सिर्फ वही करते रहेंगे, फिर आगे भगवान देख लेंगे, है ना। और इस राह में चलते हुए आप अपने माँ बाबा की, अपने शिक्षक शिक्षिकाओं की बात ज़रूर मानना, ज़रूर सुनना, हाँ, और डिसीजन सिद्धांत सोच के लेना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थोड़ी देर में फिर से मिलते हैं fairytales of Bengal में। वहाँ पर हम एक नया एपिसोड शुरू करने जा रहे हैं। तब तक के लिए सारे अच्छे से रहो, खुश रहो और फुदकते रहो। नहीं अभी शायद बिस्तर में लेट चुके हो, है ना, तो आँख बंद करके सुनते रहो, ठीक है। तरा।